आज के इस वीडियो में आप लोगों को ऑप्शन सेलिंग का कंप्लीट नॉलेज मिलने वाला है। आप लोगों ने ऑप्शन सेलिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, लेकिन वो एक भी वीडियो लाइव में नहीं है। तो लाइव में हम लोगों के साथ में किस तरीके से डिफिकल्टीज आती है ऑप्शन सेलिंग करने के दौरान, हर एक चीजों को मैंने लाइव में आप लोगों के लिए प्रूव कर दिया है। एंड अगर हम लोग बात करें लॉसेस की, तो बहुत कम लॉस लेके आप मार्केट में सर्वाइव कर सकते हैं ऑप्शन सेलिंग में। लाइव में मैंने किस तरीके से एनालिसिस किया एंड मैंने किस तरीके से ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट को ऐड किया, हम लोगों ने जिस लेवल के आसपास में बाइंग किया ना, मार्केट उसी लेवल पे आ गया बहुत टाइम बाद। अगर ऑप्शन बाइंग का कॉन्ट्रैक्ट रहता ना तो हम लोगों का सात आठ हजार का लॉस होता, लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने प्रॉफिट किया है क्योंकि हम लोगों के पास में था ऑप्शन सेलिंग का कॉन्ट्रैक्ट। वैसे तो हर एक कॉन्ट्रैक्ट अपने जगह में सही है, ऑप्शन बाइंग का अपना बेनिफिट है, ऑप्शन सेलिंग का अपना बेनिफिट है। हर एक चीज आपको सीखना जरूरी है अगर आप मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं तो। कौन सा कॉन्ट्रैक्ट आपके लिए बेस्ट है फिर आप उस चीज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगे ना, सो प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को जरूर सपोर्ट कर दीजिएगा। गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और नया दिन एंड एक और न्यू Live Market एजुकेशन में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। डेट है आज का 23 ऑफ नवंबर, आज थर्सडे है एंड टाइम हो रहा है नौ बज के तीन मिनट। सो ट्रेस, कल हम लोगों ने एक सेलिंग का ट्रेड को प्लान आउट किया था। हम लोगों ने सेल किया था समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास में ब्रेक डाउन होने पे, ठीक है। एंड सेलिंग के बाद में जो हम लोगों का टारगेट था वो था एटलीस्ट यहाँ तक के आसपास का, जो एक लॉजिकल प्लानिंग होता है। हम लोगों ने यहाँ पे स्क्वायर ऑफ किया एंड स्क्वायर ऑफ करने के बाद मार्केट थोड़ा ऊपर गया। जहां पे हम लोगों ने एंट्री किया था वहां पे एक मार्केट ने लोअर हाई पॉइंट क्रिएट किया and lower high point create करने के बाद दोबारा से जो है मार्केट ने फॉल किया, अगेन थोड़ा सा ऊपर गया, देन अगेन यहाँ पे बहुत ज्यादा कल हम लोगों को फॉल देखने को मिला। सो यहाँ पे जो मार्केट ने फॉल दिया ना, अगर आप देखेंगे, सो अगर हम लोग होल्ड करते ट्रेड को तो कितना बड़ा मुनाफा हम लोग कमा लेते हैं ना, पूरा पाँच छह दिन का मुनाफा एक ही बार में हम लोग कमा सकते थे। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ ये सब एक्सपेक्टेशन की दुनिया है। मार्केट ऐसा बिहेव करेगा आपके साथ में ताकि अगली बार आप इस ट्रेड को लॉजिकल जगह में स्क्वायर ऑफ ना कीजिए एंड आप वेट कीजिए ताकि बड़े प्लेयर्स पैसा बना ले उस टाइम पे। तो सब कुछ एक चाल है एंड आपको समझदार बनना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये सब फॉल एक डेविल टाइप का है, ये सब फॉल से डरना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये सब फॉल नहीं करेगा तो मार्केट कैसे आपको एक्सपेक्टेशन की दुनिया के अंदर में लेके जाएगा। मार्केट पैसे का समुंदर है, समुंदर की गहराई में जाने का ट्राई ना करे। जितना आपसे हो सकता है लॉजिकल प्लान आउट कीजिए, जितना आप प्रैक्टिस किए हैं उसी के हिसाब से यहाँ पे काम कीजिएगा। एंड बहुत लोग बोल रहे थे कि सर क्या हम लोग यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग कर सकते हैं, लोग न्यू न्यू चीज़ों को देखते हैं यूट्यूब पे, सीखने का ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक सिंपल सा चीज़ समझ लीजिएगा, अगर हम लोग banknifty को बाय करते हैं ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट, ऑप्शन बाइंग के कॉन्ट्रैक्ट में, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे कॉल ऑप्शन को बाय कर लेते हैं। हम लोगों का जो व्यू रहता है अप साइड का, लेकिन यहाँ पे उल्टा हम लोगों को करना पड़ेगा, ऑप्शन सेलिंग में पुट ऑप्शन को सेल करना पड़ेगा, तो इससे हम लोगों का व्यू ऊपर साइड का रहेगा। एंड यहाँ पे अगर हम लोगों का व्यू मार्केट डाउन है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, पुट ऑप्शन को बाय कर लेते हैं ना ऑप्शन बाइंग में, लेकिन यहाँ पे आपको कॉल ऑप्शन को सेल कर देना पड़ेगा, ठीक है। इसमें कैपिटल रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा लगता है, लेकिन जो फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट हम लोगों ने लिया था ना, आप लोगों ने देखा था 87,000 का एक लॉट आया था हम लोगों का, ठीक है। तो ऑप्शन सेलिंग में सब लोगों के पास में तो कैपिटल उतना होता नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पे एक चीज़ है, ये टाइम जो है ना हम लोगों का, टाइम हम लोगों के फेवर में रहेगा ऑप्शन सेलिंग में। ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, टाइम हम लोगों के अगेंस्ट में रहता है, मतलब क्विक यहाँ पे मार्केट को फॉल करना होगा तब जाके आपको ऑप्शन बाइंग में अच्छा खासा मुनाफा हो जाएगा। अगर ज़्यादा टाइम रुक गया तो प्रीमियम वगैरह डीके होता है, तो वो जो प्रीमियम डीके होता है उसका बेनिफिट ऑप्शन सेलर्स उठा के लेके जाते हैं। सो लेट्स सी, हम लोग यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग करने का भी ट्राई करेंगे। ओके, सो मार्केट ओपनिंग दे रहा है समवेयर अराउंड 43,432 के आसपास में। प्रीवियस ड्राइंग्स को रिमूव कर देंगे हम लोग एंड चार्ट को कर देंगे सेव। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छे लगे सो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, ताकि इसी टाइप का एजुकेशन मैं हमेशा आप लोगों को देता रहूँ। टाइम हो रहा है नौ बज के नौ मिनट, वेट करेंगे हम लोग। ऑब्जर्व कीजिएगा मार्केट को ओपन होने के बाद देखते हैं किस तरीके से सिनेरियो बनता है। सो टाइम हो रहा है 9:15। मार्केट यहाँ पे आज जो है पूरा फ्लैट ओपनिंग दिया है, ना ही बड़ा गैप अप ना ही बड़ा गैप डाउन। ऊपर से हम लोगों का मे बी एक ट्रेंड लाइन आ रहा है जो कि रिजेक्शन को इंडिकेट कर रहा है कहीं ना कहीं, मतलब थोड़ा बहुत सेलर्स के तरफ में इंडिकेशन दे रहा है। एंड अभी जिस लेवल के आसपास में ट्रेड कर रहा है ना 43,500, मतलब ये एक साइकोलॉजिकल राउंड नंबर है, ठीक है। एंड एक रेजिस्टेंस एरिया भी है ये वाला। ओके, सो अगर इस लेवल से रिजेक्शन लेता है तो सेलिंग का प्लान कर सकते हैं हम लोग। एंड अगर इसके ऊपर में ड्राइव कर रहा है मार्केट, सो मे बी थोड़ा बहुत और ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। एक न्यू ट्रेंड स्टैब्लिश करने की प्रोबेबिलिटी है। अगर आप देखेंगे थोड़ा बहुत यहाँ पे बाइंग आ रही है यहाँ पे, एंड एफ आई बी रिट्रेसमेंट से हाई टू लो के अकॉर्डिंगली भी देखिए पॉइंट फाइव का रेशियो है हम लोगों का, ठीक है। वेट करेंगे हम लोग, मार्केट को थोड़ा सा ड्राइव होने देंगे। अगर रिजेक्शन वगैरह लिया तो कुछ सेलिंग के लिए व्यू बना सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी देखिए मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे आ रहा है ना, इसलिए थोड़ा बहुत अपनी एफिशिएंसी को मेंटेन कर रहा है मार्केट। सो वेट करेंगे, देखते हैं किस तरीके से हम लोगों को यहाँ पे सिनेरियो मिलता है सेलिंग का या फिर बाइंग का। सेलिंग करने के लिए रिजेक्शंस का आना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। छोटे से सेल के लिए सेलिंग बहुत सही हो रहा है हम लोगों का। एंड अगर बाइंग की बात करें हम लोग तो बाइंग के लिए हम लोगों को यहाँ पे प्रॉपर और भी एविडेंस चाहिए, ऊपर जाना पड़ेगा प्रॉपरली मार्केट को। स्ट्राइक प्राइस हम लोग सभी पहले से ही ऐड करके रख लेंगे, 43,500 का ऐड करेंगे एंड 43,400 नहीं 43,500 का ही ऐड ऑन करके रखेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस हम लोगों ने पुट ऑप्शन में ऐड ऑन किया है। अगर मेरा व्यू बाइंग साइड में है तो हमें इसको पुट ऑप्शन को सेल करना पड़ेगा, ठीक है। एंड अगर हम लोगों का व्यू डाउन साइड में होगा ना तो हम लोगों को यहाँ पे 43,500 के कॉल ऑप्शन को ऐड करना पड़ेगा। वन मिनट, ये वाला कॉल ऑप्शन एंड एक्सपायरी वाला भी देखते हैं, सिक्स दिसंबर का। हाँ, कॉल ऑप्शन को सेल करना पड़ेगा या फिर पुट ऑप्शन को सेल करना पड़ेगा। वेट करेंगे, देखते हैं किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रहा है।
सो टाइम हो रहा है 9:23, थोड़ा बहुत देखिए बुलिश बिहेवियर दिखा रहा है, लेकिन काफ़ी सोच समझ के बाइंग एक्टिविटी को लेना हम लोगों को, कहीं ट्रैपिंग में ना फंस जाए हम लोग। थोड़ा सा ना इसके ऑपोसिटी को कम कर देते हैं ना। यहाँ पे आर आर रेशियो सही होना चाहिए, बट रिजेक्शन एरिया के आसपास में है। चलिए ऑप्शन सेलिंग का कॉन्ट्रैक्ट दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। अगर मेरा व्यू ऊपर साइड का है सो यहाँ पे हम लोग पुट ऑप्शन को सेल करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे क्वांटिटी लेते हैं हम लोग 105 या फिर 225 लेते हैं। देखिए कैपिटल तो ज़्यादा लगता है इसमें, लेकिन आप लोगों को ऑप्शन सेलिंग का भी बेनिफिट दिखाना चाहता हूँ मैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पुट ऑप्शन को मैंने सेल किया, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि अगर मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है, अगर मार्केट ऊपर जाता है लेकिन साइलेंटली बिहेव करके नीचे भी आ जाए दिक्कत नहीं है, लॉस नहीं होगा लेकिन हम लोगों का। लेकिन अगर ऊपर जाकर थोड़ा बहुत नीचे आके देन अगेन धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं तो ज़्यादा हम लोग मुनाफा लेंगे। लेकिन अगर सडन ऊपर चला गया ना तो मुनाफा नहीं ले पाएंगे हम लोग। हम लोग टाइम के फेवर में है। ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, टाइम के अगेंस्ट में हम लोगों को रहना होता है। देखते हैं किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रहा है। अगर सडन मूव आ गया तो आप लोग देखिएगा ज़्यादा शायद प्रॉफिट ना ले पाए हम लोग। फिर भी देखते हैं कितना क्या बेनिफिट हो पाता है हम लोगों का। वीडियो को एक लाइक करके चैनल को जरूर सपोर्ट कीजिएगा। हर एक चीज़ों का एजुकेशन मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, भले ही मेरा लॉस हो प्रॉफिट हो। लॉस होगा तो चलिए लॉस को मैं फिर से रिकवर कर लूँगा, लेकिन आप लोग डिमांड करते हैं सो मेरे को दिखाने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। यहाँ पे हम लोगों का जो पॉइंट फाइव का एरिया है ना, उसको भी मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया। सबसे पहले यहाँ पे एविडेंस देखिए कितना सारा है, पॉइंट फाइव को ब्रेकआउट दे रहा है मार्केट, ऊपर के साइड में जाना चाह रहा है। उसके बाद जिस लेवल के आसपास में ट्रेड कर रहा है ना मार्केट, वो एक राउंड नंबर है, उसके ऊपर में ड्राइव कर रहा है मार्केट। हाँ, ऊपर से जो रिजेक्शन आ रहा है ना, ये थोड़ा बहुत हम लोगों को रोक सकता है। यहाँ पे मे भी थोड़ा बहुत न्यू ट्रेंड स्टैब्लिश होना चाह रहा है, लेकिन देखिए यहाँ पे क्या होगा ना, मैंने यहाँ पे ये व्यू बनाया है ऑप्शन सेलिंग के हिसाब से एक व्यू हम लोगों का ये भी बना हुआ है कि अगर मार्केट ऊपर नहीं जाके थोड़ा बहुत नीचे भी आ जाए एंड साइलेंटली बिहेव कर ले तो भी हम लोग प्रॉफिट में रहेंगे। ठीक है, देखते हैं किस तरीके से मार्केट ड्राइव कर रहा है। अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को, वीडियो को लास्ट तक आप लोग जरूर देखिएगा। सो टाइम हो रहा है दस बज के तीन मिनट एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा मार्केट वेट करवा रहा है एंड पूरा टाइम का फेवर हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं। प्रॉफिट हम लोगों का बढ़ता ही चला जा रहा है यहाँ पे जितना ज़्यादा मार्केट टाइम स्पेंड करेगा। एंड यहाँ पे आप लोगों ने इस कैंडल को देखा किस तरीके से इस कैंडल ने रिएक्ट किया, दोबारा से एक बार और चांस दिया सपोर्ट पे आने के बाद एकदम से क्विक सा मूव। ठीक है, देखते हैं किस तरीके से ये ट्रेड हम लोगों का ड्राइव हो पाता है आज के डे में। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा सो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऑब्जर्व करेंगे मार्केट को किस तरीके से आज हम लोगों को बेनिफिट वगैरह मिलता है।
सो ट्रेडर्स टाइम हो रहा है 10:48 एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा हम लोगों को मार्केट वेट करवा रहा है, लेकिन साइलेंटली ऊपर ही जा रहा है। अगर अभी हम लोग के पास में ऑप्शन बाइंग का कॉन्ट्रैक्ट रहता ना तो शायद ये प्रॉफिट आधा होता हम लोगों का, या फिर इतना ज़्यादा नहीं होता प्रॉफिट होता, लेकिन इतना ज़्यादा शायद नहीं होता है ना, आप लोगों को भी पता ये चीज़। लेकिन हम लोग के पास में है ऑप्शन सेलिंग मार्केट, जो भी रिएक्ट करे प्रॉफिट हम ही लोगों को होगा, लेकिन हम लोगों के डायरेक्शन में होगा। ऐसा नहीं है कि नीचे आ जाए मार्केट एंड बहुत टाइम तक वेट करवा रहा है और नीचे आ रहा है तो भी प्रॉफिट कमाएंगे, नहीं तो प्रॉफिट नहीं कमाएंगे आप, तो छोटा मोटा लॉस कमाएंगे आप। लेकिन उसमें भी लॉसेस होते हैं बड़े बड़े। आगे जाके जब मैं और दिखाऊंगा ना आपको, अगर स्टॉप लॉस हिट होगा तो आपको देखने को मिलेगा किस तरीके से लॉस वगैरह भी हो रहा है, ठीक है। अभी तो फिलहाल चलिए प्रॉफिट में है, टाइम स्पेंड कर रहे हैं मार्केट, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। जो थिंकिंग के साथ मैंने यहाँ पे लिया, जो एजुकेशन आप लोगों को देने के लिए मैंने इस ट्रेड को लिया ना, मार्केट ने हम लोगों का पूरा साथ दिया दोस्तों। मुझे प्रॉफिट नहीं चाहिए, लेकिन आप लोगों को एक सही एजुकेशन मिल जाए बस, उसी से मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है। सो अभी जो प्रॉफिट चल रहा है ना, ये शायद ऑप्शन बाइंग में नहीं चलता, शायद हज़ार रुपये या पाँच सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट रहता ही, लेकिन ऑप्शन सेलिंग है तो इसीलिए सारा का सारा प्रीमियम का बेनिफिट, जितना भी प्रीमियम लूज हो रहा है सब बेनिफिट हम ही लोग ले रहे हैं, ठीक है ना। सो वेट करेंगे, देखते हैं कहाँ पे ट्रेड को स्क्वायर ऑफ करना है। जो चीज़ मुझे दिखाना था मैंने दिखा दिया, अब प्रॉफिट हो लॉस हो उससे मेरे को अब कोई फर्क नहीं पड़ता। सो टाइम हो रहा है ग्यारह बज के चौदह मिनट। जिस लेवल के आसपास में हम लोगों ने यहाँ पे बाई किया, मार्केट ऊपर तो गया, बहुत ज़्यादा टाइम बाद मार्केट दोबारा से वहाँ पे आ गया। अगर ये ऑप्शन बाइंग रहता ना आपका, डेफिनेटली अभी अगर आप देखेंगे तो कुछ भी लॉस नहीं चल रहा हम लोगों का ट्रेडर्स। एंड यही चीज़ अगर आपका ऑप्शन बाइंग रहता ना तो कम से कम पाँच से छह हजार के नुकसान में अभी आप होते, जो हम लोगों का ऑप्शन सेलिंग में नहीं हो रहा है। पूरा का पूरा टाइम का फेवर है हम लोगों के पास में। यही चीज मुझे आप लोगों को दिखाना था ट्रेडर्स। जैसा हम लोग कॉन्ट्रैक्ट फ्यूचर में लेते हैं ना, लेकिन फ्यूचर एक स्टेबल कॉन्ट्रैक्ट है, वहां पे टाइम का बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें टाइम का बेनिफिट मिलेगा। क्विक मूव आ जाएगा तो उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, लेकिन अगर स्लोली स्लोली मूव करे, जैसा भी मूव करे, हम लोग कुछ प्रॉफिट ही कमा के जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर हम लोगों के डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में चला गया ना, तो फिर हम लोगों का तो लॉस ही होगा। ऐसा नहीं है कि ऑप्शन सेलिंग कर ली, अब मार्केट जैसा भी बिहेव करे हम लोगों का प्रॉफिट ही हो, नहीं, हम लोगों के अपोजिट में जाएगा तो हम लोगों का लॉस चलना स्टार्ट हो जाएगा। वेट करेंगे, देखते हैं कितना लॉस है कितना प्रॉफिट होता है इस ट्रेड में।
सो ट्रेडर्स टाइम हो रहा है 11:43, market उसी लेवल के आसपास में घूम रहा है जहाँ पे हम लोगों ने लिया था। एंड अभी भी अगर आप देखेंगे तो कुछ प्रॉफिट में ही है, ह्यूज लॉस में नहीं है। अगर ये ट्रेड ऑप्शन बाइंग का रहता तो शायद हम लोग यहाँ पे पाँच सात हज़ार के आसपास के लॉस में रहते। यहाँ पे मैं काम करूँगा, कुछ क्वांटिटी को मैं यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करने का प्लानिंग कर रहा हूँ। 105 मैं यहाँ पे स्क्वायर ऑफ कर रहा हूँ क्योंकि बहुत टाइम हो रहा है एंड market भी इंटरेस्टेड नहीं है ऊपर जाने में। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, कुछ प्रॉफिट ही हम लोगों ने यहाँ पे बुक किया है, लॉसेस में नहीं है। हम लोग यहाँ पे पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करने का ही प्लान कर रहे हैं। 120 है, इसी लेवल के आसपास में लिया था, बट इसी लेवल के आसपास में हम लोग स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं इस ट्रेड को। ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट रहता ना तो शायद ये ट्रेड में हम लोगों का अभी तक में चार या पाँच हज़ार का लॉस होता, ठीक है। वो चीज़ भी मैं आपको लाइव में दिखाऊंगा कितना लॉस होता है एंड कितना प्रॉफिट होता है। उसके लिए मुझे दूसरा डीमेट यूज करना पड़ेगा फिर UPSTOX का मेरा, तो उसमें मैं बाई भी कर लूंगा, ठीक है, एंड सेल भी कर लूंगा। मतलब कॉल ऑप्शन को मैं यहाँ पे बाई करूंगा एंड पुट ऑप्शन को मैं यहाँ पे सेलिंग करूंगा। एंड दोनों में क्या डिफरेंसेस हो रहा है, कितना लॉस कॉल ऑप्शन में होता एंड कितना प्रॉफिट हम लोग पुट ऑप्शन में ले रहे हैं, वो चीज भी मैं आपको दिखाने वाला हूं बहुत जल्द, ताकि एकदम पूरा क्लियर हो जाए आपके सामने। अभी मैं ब्लाइंडली बोल रहा हूं कि हाँ आपका कॉल ऑप्शन में लॉस होता, लेकिन ये एकदम रियलिटी है, कॉल ऑप्शन में आपका लॉस ही होता, लेकिन वो चीज मैं प्रूफ नहीं कर पाया। यहाँ पे देखिए बहुत टाइम market वेट कर दिया, इंटरेस्टेड नहीं रहा market ऊपर जाने में। जहां पे हम लोगों ने लिया था उसी लेवल के आसपास market आ गया घूम फिर के, एंड कुछ 1300 के आसपास का हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर पाए। देखिए हर एक कॉन्ट्रैक्ट अपने जगह में सही है, मेरे हिसाब से ऑप्शन बाइंग भी सही है। अब बहुत लोग बोलेंगे सर ऑप्शन सेलिंग ही बेस्ट है, हाँ ऑप्शन सेलिंग बेस्ट है, लेकिन आप देखिए उसमें मार्जिन तो कितना ज्यादा लग रहा है हम लोगों का, हम लोगों का कैपिटल भी उसमें कितना ज्यादा यूटिलाइज हो रहा है। एंड दोस्तों चार्ट एनालिसिस करने के लिए जो हम लोग यहाँ पे पैनल यूज करते हैं ना, इसका नाम है ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम, बहुत लोगों को नहीं पता है। एंड पूरे साल में ना इसका एक बार सेल आता है एंड उसी सेल में मैं यहाँ पे इसको बाय करता हूँ। हर बार मैं यहाँ पे रिन्यू कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हैं बहुत बड़ा सेल है, सो अगर आप चाहें तो इसमें परचेस कर भी सकते हैं। यहाँ पे और दो दिन बचे हुए हैं, दो दिन एक घंटा आप देख सकते हैं टाइमर चल रहा है यहाँ पे। ये मेरा कोई सर्विस नहीं है, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम जो चार्ट टर्मिनल हम लोग यूज कर रहे हैं ना उसका सर्विस है ये। सो आप लोग यहाँ पे एक्सप्लोर कर लीजिएगा प्लान को, कितना क्या प्लान है, एंड आप अपने हिसाब से अगर आप चाहते हैं लेना तो आप ले सकते हैं, वो आपका पर्सनल चॉइस है। एंड मैं आप लोगों के लिए एक गिव अवे देने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो तीन प्लान है, ठीक है, एसेंशियल, प्लस एंड प्रीमियम। मैं यहाँ पे रैंडमली तीन बंदे को सेलेक्ट करने वाला हूँ एंड तीनों बंदों को वन ईयर के लिए मैं एक एसेंशियल पैक दूंगा, प्लस प्लान दूंगा एंड प्रीमियम प्लान दूंगा। एंड जिसका कॉस्ट आप देख सकते हैं, एक दस हजार का प्लान मैं आपको दूंगा, एक सत्रह हजार का प्लान दूंगा एंड एक अठारह हजार का प्लान दूंगा। वैसे तो ये ब्लैक फ्राइडे में इतना ऑफ दिखा रहा है आपको, एंड यहाँ पे आपका कितना सेव हो रहा है आप देख सकते हैं। एनी टाइम यहाँ पे इतना आपको अमाउंट ज्यादा लगता है। सो मैं यहाँ पे एक गिव अवे करने वाला हूँ, फ्राइडे तक में मैं यहाँ पे विनर अनाउंसमेंट करूंगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मैं कुछ डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा ट्रेडिंग व्यू का official Telegram channel, Instagram channel, उनको आप फॉलो कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे मैं रैंडम विनर चूज करूंगा, कोई भी तीन बंदे को मैं यहाँ पे तीन प्लान दूंगा, ठीक है ना। एंड ये सभी प्लान वन ईयर का आपका वैलिडिटी रहेगा। जो भी विनर यहाँ पे अनाउंसमेंट मैं करूंगा उसका मैं ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम ले लूंगा, ठीक है। उस ट्रेडिंग व्यू के यूजर नेम में मैं यहाँ पे आप लोगों को जो भी प्लान है मैं अपग्रेड कर दूंगा। सो यहाँ पे दस हजार का, सत्रह हजार का एंड अठारह हजार का, यहाँ पे मैं आप लोगों को ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास का एक छोटा सा गिव अवे देने वाला हूँ, ठीक है ना। फ्राइडे को मैं यहाँ पे विनर अनाउंसमेंट कर दूंगा। किसी भी तीन बंदे को मैं यहाँ पे रैंडमली सिलेक्ट करूंगा, लेकिन वो आईडी न्यू नहीं होना चाहिए। जो भी आपका यूट्यूब का आईडी है वो आपका ओल्ड आईडी से ही मैं देखूंगा कि विनर कौन हो रहा है। तो मेक श्योर आप यहाँ पे न्यू आईडी से कमेंट मत कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप ट्रेडिंग व्यू के ऑफिशियल साइट को फॉलो कर लीजिएगा, Telegram, Instagram, Twitter, and comment कर दीजिएगा एक छोटा सा कि ट्रेडिंग व्यू का चार्ट टर्मिनल आपको कैसा लगता है एंड मेरा वीडियो आपको कैसा लगता है। सो मिलते हैं एक नेक्स्ट ट्रेड के साथ में, एक न्यू एजुकेशन के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, have a safe trading.